घटिया, कमीना और गंदा इंसान है ये अरनाब गौस्वामी चुब साली अकवास करती हराम खुर जीर के रखतूंगा वैसा भी तक तुम यहाँ पर आई गए हो तो देखी लो क्या मला है दुनिया में अगर जूट को इंसानी शकल मिलती तो पता है ये किसका हमशकल होता यकीन मानिये ये जूट है न ये भारती गोदी मीडिया के एंकर अरनाब गौस्वामी का हमशकल होता दोस्तो भाई और वेनो नमस्कार मैं हूँ अरनाब गौस्वामी इतना ये बंदा जूट का मंजन बेशता है बलकि अगर मैंको इसका प्रोग्रम चलता है जूट पर है तो गलत नहीं होगा, इतना बेशरम, इस बेशरम को जब जब इसका जो आके है, इसका है कि दुम हिलाता है फिरते है, कौन है इसका आगा? नरिंदर मोदी. ये टिड़ी से बहुत ज़्यादा इनको विटमिन मिल रही है, आजकर लगता है, मगर ये विटमिन इनके धिमाग में नहीं जा रहा है। इसका टारगेट है, अर्नाव गोट्समामी जो कि अखंड रास्टवाद के प्रतीक है हमारे देश के अंदर और उनके उनका चैनल, उनकी बातों को काफी सीरिसली लिया जाता है, लेकिन ये ये दो टकी ओरत अर्नाव गोट्समामी को वाकेजारी गालिया। जो कि हीरा मंडी से अभी अभी भात के आई है वहाँ से, जो अपने आपको डॉक्टर फिजा अकबर खान केती है, तो इसकी थोड़ी सी पकपक सुनते हैं, इंजोई करते हैं, और मैं सच बता रहा हूँ, आपको सुनने में काफी आना नाने वाला है, तो आप इंजोई की तो पर इसकी तेजियां देखने वाली होती है, यह पाकिस्तान पर चड़ दोडता है, बगैर सोचे समझे के क्या बोल रहा है, यह शक्स इतना धीट है, इतना धीट के प्रोग्राम के अंदर जूट बखने पर, मुझे लख शेद कहना चाहिए कि इसकी वह कुतों ही होती ह लेकिन फिर भी बाज नहीं आता है, यह टिटाई की और मेरे खासे पीक है, आपको तो मैं एक घंटे तक पिडूँगा, आपने सबसे पहले घबराना नहीं है क्योंकि यह जिस कबीले से तालुक रखता है, उन्हें इजद से क्या लेना देना, उनको तो इजद का पता है निए, उन्हें इजद से कोई लेना देना नहीं होता कि इस जूट के ब्योपारी ने पाकिस्तान पर पुलवामा हमले का जाम लगाया था, याद आपको, लेकिन फिर कुद्रत में मोदी के इस पपी को दुनिया के सामने बेनिकाब कर दिया, एक्सपोज कर दिया, और ये नजारा सब ने देखा, लेकिन ये बेगैरत इनसान फ पाकिस्तान में इमेल नहीं चलती, पाकिस्तान में वाट्सैप नहीं चलती, पाकिस्तान में इंटरनेट नहीं है, पाकिस्तान में सिर्फ कबूतर और टिड़ी है, टिड़ी खाते हैं और कबूतर का, ने ने आउडियो आप गया रही है, टिड़ी आप खाते हैं और कबू कातिल आपको याद होगा इसने एक आर्किटेक्ट्चर के पैसे खाली थे और उस बंदे को खुदकुशी करने पर मजबूर कर दिया था इतना खुदगर्ज, लालची, घटिया, कमीना और गंदा इंसान है ये अरनाब गौस्वाद सुना होगा आपने जो तो सोशल मीडिया यूज करता है, ट्विटर पर भी इसकी बड़ी कुटों वाली हो रही थी, इसका निया कारनामा ताजा तरीन कारनामा और दुनिया बकाइदस पर थू-थू कर रही है, इसने अपने इंटालिजन्स, अपने इसके कोई इंटालिजन जराय के हवाले से दावा किया, कि काबूल का सरीना होटल है, उसकी पांचवी मनजिल पर पाक फौच के जवान तालिबान के मदद के लिए ठेहरे हुए है, अब जरा मज़े की बात सुनने कि इस होटल का कोई पांचवा फ्लोर है, उसके तो सिर्फ दो मनजिले हैं, और य जहनी बिमार शक्स, घटिया शक्स, अरनाब गॉस्वामी, पता नहीं क्या बताए चला जा रहा था, मुझे याद है, उसकी बात सुनने के बड़ टूटर पे काफी ज़्याद हो रही थी बिर्गेट साब, कि बच्पन में अकसर होता था, वह से बच्चे आपको भी स्कू आप पाकिस्तानियों मेरी बात सुनो, रिष्टे में हम तुम्हारे बाप लगते हैं, तो अच्छी बात यह है कि तुम लोग बाप से दरे रहो, लेकिन जो बच्चे अपने बाप के सामने बदमाशी करते हैं, वो कान पकड़ कर पीटे जाते हैं अगर शरम हो तो चलू में डूप के मरज हैं, वोड़ तो हैं इसने शरम ने बाता था, इससे पहले जनल बख्षी ने जूड़ जनल बख्षी ने कहा कि पाकिस्तान के शावर के कोर कमांडर वहां पर मौझूद हैं, पंछेर में नमबर टू वहां पर दो कमांडर बटेली पाकिस्तान की पाकिस्तान की एरक्राट वहां पर इसा ले रहे हैं, एक आमर्स कॉड़न वहां गया हुआ है, एक आठिली रज्मन गई हो ड्रोन अटैक, यह वहां पर मैंने उनको कहा कि आपकी उमर है, आपका इर्भा है, आपको जूट बोलते हुए थोड़ी से तो शरम क्या सोचा था, हाँ, पांच सो रुपे के भाड़े के जितने आपको मिलते हैं, कुछ कर पाएंगे इदर? फिर बोले! तो जूट इतना बोलते हैं, तो मैं शरम भी नहीं है, अच्छा, हमको सिकारिया है, और दुनिया देख रही होती है, एज रिटाई से जूट बोलता है, और सेकिंड यह कि वह समय नहीं थी क्योंगे, इंडियन वह पब्लिक और उसके बाद मोधी के यह चाहेता है, वह इस चाहिए, यह देखें, डू एनिधिंग पाकिस्टान को मलाइन करने के लिए, और पाकिस्तान को जी इस वक एक कुलियत ही, हैसियत आसिल है, पिविटल सिचुएशन है, हमारी यह दुनिया के लिए और दुनिया के डिकनी चाह रहे हैं, इसमें यह फिर को रोड़ा अटका पाकिस्तान को चाहते हैं, पाकिस्तान को बड़ा निशान हो, नाइन एलेवन बहाना, अफगानिस्तान ठिकाना, पाकिस्तान निशाना, क्योंकि एक ही नुकलियर मुल्क है, एक ही फॉर्ज स्रॉंग है, जो परफेशन दिके से सब उन्युनियर्ट को अब तब से अफ़ यह ज्यादा पागल हो गया, ज्यादा जुनूल हो गया, मतलब इससे बर्दाश्ट नियुरी बात, इनका पता कट गया, इनकी वहां इन्वेस्पन खतम हो गई, बलोचिस्तान में जो प्रॉब्लम करते हैं, अमेरिका की भीएस पर खतम हो गया, चीपक बलोचिस्तान में पॉप को आप भीएस पर खतम पॉप करते हैं, तालिबा ने खता है, तालिबाबन वार्दमीन इस्तमाल नहीं हो सकता है, तालिबाई ने पाकिस्तान गारंटी देग गई रखता ये प्रॉब्लम है और फिर प्रॉब्लम है जिसके वज़ए से इंडिया की नात रात की नि पत्रकारिता की आपके इसको मीडिया के अंदर आके थोड़ा बंठन के और जो इसे पागल आके एंकरिंग करते हैं वेशे करते हैं किस भाशय का युच कर रही है हमारे देश के पत्रकारों के लिए हमारे देश के प्रदान मंतरी के लिए अराम जादी खुद के अपने तो साथ खड़े होते हैं उनको सपोर्ट देते हो हमारे देश के पत्रकारों कोली देते हो हमारे पड़ान मंतर को गाली देते हो और अपने को कहते हो किनो हम्साहुआ रहे तुम चोर उ वर और जोर नहीं है सालो आतंग वादियो बाप बाप होता है बीटा बीटा होता है और दोसको आपको कमेंट जरूर करना है क्योंकि आपका कमेंट पाकिस्तान के मुझे पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान के लिए जरूर किजिए क्योंकि आपके कमेंट सारे लोग पढ़ते हैं और तो करना करना लाजमी है, बिलकुल लाजमी है, शेर जरूर कीजिए, आप जहां भी कर सकते हैं, जरूर से शेर कीजिए, और आपका भाई ऐसे वीडियो आपके लिए लाता रहता है, अपना खयाल रखिए, जैहिन वन्दे मातरम, जै श्रीराम, जै श्रीराम, जै श्रीराम, झाल, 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 झाल